जैपुर से है जहां मौसम विभाग का पूर्व अनुमान सामने आया है पूर्वी राडिसान में हो सकती है बरसात एक दो स्थानों पर हल्की बरसात के आसार है पश्चेमी राडिसान में साफ रहेगा मौसम आपको जैपुर से खबर बतारे जहां पूर्व अनुमान यहां पर सामने आया है एक दो स्थानों पर हलकी बारिश के आसार यहां पर मौसम विभाग ने जताए है और साथी बताया है कि पश्चिमी रारिसान में मौसम साफ रहेगा जैपुर से खबर जहां मौसम विभाग का पूर्व अनुमान अब सामने आया है और इसी को लेकर पूर्वी रारिस्तान में बरसात हो सकती है ऐसी आशंका जगत आई गई है और साथी एक दो इस्तानों पर हलकी बरसात के भी आसार है आपको जैपुर से खबर बता रहे जहां मौसम विभाग का पूर्व अनुमान यहां पर सामने आया है पूर्वी रारिस्तान में बरसात के आसार यहां पर व्यक्त किये गए है और साथी एक दो इस्तानों पर हलकी बूंदा बांदी का भी अनुमान मौसम विभाग ने जटाया है एक दो इस्तानों पर हलकी बरसात के आसार है जैपुर से आपको खबर बता रहे जहां मौसम विभाग का पूर्व अनुमान सामने आया है पश्चिमी राजिसान में मौसम साफ रहेगा ये भी मौसम विभाग की तरफ से बताया गया है पूर्व अनुमान आपको मौसम विभाग का बता रहे हैं जहां पर बताया गया है कि पूर्वी राजिसान में बरसात हो सकती है और साथी इसके अलावा एक दूस सानों पर हल्की बरसात के आसार यहां पर व्यक्त किये गए हैं पश्चिमी रादिसान की बात करें तो यहां पर मौसम साफ रहेगा आपको बता दे लगातार मौसम परिवर्तन हर जगे देखने को मिल रहा है और इसी बीच जैपुर में मौसम विभाग का पूर्व अनुमान सामने आया है एक दूस सानों पर हल्की बरसात के आसार यहां पर जटाए गए है और इसी खबर पर और दिक जानकारी देने के लिए एवन समाधाता लोकेश ओला फोन लाइन पर जुड़रे हमार साथ जी लोकेश बताएं किस तरीके से मौसम विभाग का पूर्व अनुमान अब सामने आया है बताएं पर जी लोकेश बताएं कि मौसम विभाग का इन इसे तरीके एज़िए राजस्तान का चेहतर है उसमार की धूम पिछाए रहने के लिए देगे हैं जी लोकेश जी लोकेश जिस परकार बिके जिनों के मुस्म इभागन जिसको आप इसे दाउन ने देगे के राजस्तान में बारिष के साथ में ओले गिने की समागाना है उसी वचित लेकर इस दो आप मुस्म इभागन ने संकाज जाए कि अब इस जंटे में हरकी बंदा बादी हो सकती है क्यों इस प पूर्वी राजसान में बरसात हो सकती है और इसी के चलते मौस्म विभाग का पूर्व अनुमाज सामने आया है